यार मैं जिस वर्ल्ड रिकॉर्ड का टूटना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल मान रहा था, वो वर्ल्ड रिकॉर्ड आज टूट गया है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में Fastest Half century का वर्ल्ड रिकॉर्ड टूट गया है। Yuvraj Singh ने इंग्लैंड के खिलाफ 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच में 12 बॉल पे Half century जमाई थी। मतलब हर बॉल पे चार से ज़्यादा रन और 12 बॉल पे Half century, छः छक्के एक ओवर में जमाए थे Yuvraj Singh ने। मुझे लगता था कि ये वर्ल्ड रिकॉर्ड कभी नहीं टूटेगा, क्योंकि 12 से कम बॉल पे क्या ही कोई Half century जमा पाएगा इंटरनेशनल मैच में, लेकिन वो वर्ल्ड रिकॉर्ड टूट गया है। कहाँ टूटा है? एशियन गेम्स में। चीन के हांगझोउ शहर में इस समय एशियन गेम्स चल रहा है। वहाँ पे नेपाल वर्सेज मंगोलिया मैच के दौरान नेपाल के Dipendra Singh ने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है। दीपेंद्र ने केवल 9 बॉल पे Half century बना ली है। 9 बॉल पे 8 छक्के की मदद से Half century जमा ली। और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अब जो बना है ना, मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि ये नहीं टूटेगा, क्योंकि 9 बॉल से कम पे आप क्या Half century जमा सकते हो। 9 बॉल पे 9 छक्के, नौ छक्के चौवन, इससे कम पे तो कोई Half century बन ही नहीं सकता यार। बन सकता है कभी कि ओवर थ्रो में एक बॉल पे 7 रन 8 रन बन जाए, मतलब बैट्समैन दौड़ता रहे और थ्रो इधर से उधर होता रहे, <laughs> ऐसा बार बार हो तभी शायद ये रिकॉर्ड टूटेगा। 9 बॉल पे Half century, इनक्रेडिबल भाई Dipendra Singh, बधाई। नेपाल के जितने भी क्रिकेट फैन हैं उनको बहुत बहुत बधाई, और दुनिया भर के भी जितने भी क्रिकेट फैन हैं उनको भी बधाई। ठीक है, मंगोलिया बहुत ही कमज़ोर टीम है, रन बन गया, लेकिन कमज़ोर हो या मजबूत हो, वर्ल्ड रिकॉर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड होता है। नेपाल को बहुत बहुत जितना मैं कॉन्ग्रेचुलेट कर सकूं कम है। और नेपाल की टीम ने एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है। नेपाल की टीम एक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच की एक इनिंग में सबसे बड़ा टोटल बनाने वाली टीम बन गई है। नेपाल ने 3 विकेट पे 314 रन बना दिए हैं इस मैच में। पिछला रिकॉर्ड किसके नाम था? पिछला रिकॉर्ड था अफगानिस्तान के नाम। अफगानिस्तान ने 2019 में शायद आयरलैंड के खिलाफ 278 फॉर 3 का स्कोर बनाया था। ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का हाईएस्ट स्कोर था, हाईएस्ट इनिंग्स टोटल था। उसको भी नेपाल ने जो है आज तोड़ दिया है। एक इनिंग में 314 रन, वनडे मैच में 300 रन विनिंग स्कोर होता है भाई। ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच है। अगेन मंगोलिया एक बेहद ही कमज़ोर टीम है, लेकिन कमज़ोर टीम हो या मजबूत टीम हो, रिकॉर्ड रिकॉर्ड होता है, वर्ल्ड रिकॉर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड होता है। अब देखते हैं कि मंगोलिया कितने पे ऑल आउट होता है, तो सबसे बड़ी जीत का ही वर्ल्ड रिकॉर्ड बन सकता है। इस मैच में पता नहीं कितने रिकॉर्ड बनेंगे। और दोस्तों आपको याद दिला दूं, इसमें इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश की टीमें भी हिस्सा ले रही हैं। हमारी टीमें सीधा क्वार्टर फाइनल से उतरेंगी। 3 तारीख को मैच है, 3 तारीख को इंडिया का भी क्वार्टर फाइनल है, पाकिस्तान का भी क्वार्टर फाइनल है, अलग-अलग टीमों से है, और होपफुली ये दोनों टीमें फाइनल में भी खेलेंगी। ज़बरदस्त ज़बरदस्त दिन, दिन की शुरुआत ही आज ज़बरदस्त हुई है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं बहुत जल्दी एक और वीडियो में।